65 साल के जादव पायंग को वर्ड्स अर्थ दे के दिन देली में इंडियन गौर्वर्मेंट की तरफ से एक टैटल लिया गया और टैटल तर दा फॉरेस्ट मैन का एक्चली जादव ने 1300 अकर यानी एप रॉक्स 5.25 स्क्वाइर किलो मीटर बंजर जमीन को एक फॉरेस्ट में कनवर्ट कर दिया एक फॉरेस्ट में तबदील कर दिया वो भी अकेले जादव स्टार्टेट प्लांटिंग इन 1979 और वो आज भी प्लांटिंग करते हैं इस पूरे बंजर जमीन को उन्हें फॉरेस्ट में तबदील करने में पूरे 30 साल का समय लगा जो कि वहां मौजूद लोकल्स ने मोला यानी जादव के 30 साल के परिश्रम को ट्रिब्यूट देते हुए रखा जादव पाइंग को सब प्यार से वहां के लोकल्स मोला कहकर बुलाते थे अलाकि जब उनसे पूछा गया उनसे इंटर्व्यों में सवाल जबाब के गए तब उन्होंने इस पूरे उन्फोगटेबल वर्क के क्रेडिक लेने से साफ तौर पे मना कर दिया He said that birds, cows, deer, wind, water and elephants have helped me a lot. So the credit goes to them. I hope you all liked the real life story of the legend, the real life hero, the pride of India Mr. Jadar Paii the creator of Molai forest